नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। देश की राजनीति में अगर किसी नेता या मुख्यमंत्री ने बेशर्मी की पराकाष्ठा पार की है तो वो है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल एक ऐसा धूर्त राजनेता है जिसे शर्म नहीं आती, जो सफेद झूठ बोलने के लिए आजकल मशहूर है। कितने भी आरोप लगे उसको नकार दिया जाता है। ये ऐसी सरकार है जो ईमानदारी की कस्में खाकर दिल्ली की सत्ता पर काबिज हुई थी, लेकिन ये वही सरकार है जिसने जब से दिल्ली की सत्ता हथियाई है उसके बाद से अब तक लगभग नौ सालों में इसके छह मंत्री जेल जा चुके हैं, बर्खास्त कर दिए जा चुके हैं। केजरीवाल ने उसे हटाने के लिए मजबूर होना पड़ा और फिर भी ये कहता है कि ये सरकार जो है सबसे ईमानदार सरकार है, कट्टर ईमानदारों की ये पार्टी है। अब तक जहां पर सात मंत्री ही होते हैं दिल्ली के अंदर, वहां के नौ साल में छह छह मंत्रियों के ऊपर गंभीर आरोप लगा, उसे हटा दिया गया और फिर भी ये ईमानदारी का नाटक अरविंद केजरीवाल का चलता है। यही नहीं, अभी की स्थिति को देखें तो अरविंद केजरीवाल सहित दिल्ली के कैबिनेट में सात मंत्री हैं। हालांकि अरविंद केजरीवाल चीफ मिनिस्टर है, लेकिन कोई पोर्टफोलियो उसके पास नहीं है। एक तरह से दिल्ली के लोगों के साथ ये धोखा है कि जिस केंद्र शासित प्रदेश में जिसे पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग अरविंद केजरीवाल करते रहता है, उस राज्य में छोटे से जगह में जहां केवल सात मंत्री हो सकते हैं, वहां पर एक मंत्री के पास तो दस दस बारह बारह डिपार्टमेंट हो, पोर्टफोलियो हो, और एक मंत्रालय का सीट इसीलिए कब्जा करके रखा गया है क्योंकि अरविंद केजरीवाल को सारी सुविधाओं का उपभोग करना है बिना किसी जिम्मेदारी के। क्योंकि अरविंद केजरीवाल जिम्मेदारी लेना नहीं चाहता और सुविधाएं भी सारी चाहिए। मुख्यमंत्री बन गया और मुख्यमंत्री की सारी सुविधाएं उसके पास है, बड़ा सा आलीशान बंगला, गाड़ियां और सरकारी पैसे पर खर्च करने के लिए चाहे स्वास्थ्य सेवाएं हो या फिर दूसरे अनुकूल स्थितियां या फिर फ्लाइट और हेलीकॉप्टर का उपयोग हो, लेकिन फिर भी इसके पास कोई मंत्रालय नहीं है। छह सारे के सारे पोर्टफोलियो छह मंत्रियों के बीच बटे हुए हैं। इसलिए अभी जो अरविंद केजरीवाल के अलावा छह मंत्री दिल्ली सरकार में हैं, सब के सब किसी न किसी घोटाले में घिरे हुए हैं। लेकिन अभी जो बात हो रही है उन दो मंत्रियों को जिसकी नियुक्ति कुछ समय पहले की गई है, अरविंद केजरीवाल के करीबी बन चुके हैं और ये दोनों मंत्री तब आए जब केजरीवाल के दो चहेते मंत्री जेल के अंदर चले गए। मनीष सिसोदिया जेल के अंदर गए, सत्येंद्र जैन जेल के अंदर गए और उसके बाद अरविंद केजरीवाल को लगा कि कैबिनेट का चुनाव करना चाहिए और उसने दो अपने उन सहयोगियों को मंत्री बनाया जो उनके इशारों पर चल सकते हैं, जो अपने सोशल मीडिया पर कभी भी बिना केजरीवाल का नाम लिए हुए, लिखे हुए अपना नाम नहीं लिख सकते। अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में सरकार के मंत्री saurabh bharadwaj के नेतृत्व में ऐसा काम किया गया। ऐसा एक पूरा लाइन लिखना इनके लिए मजबूरी हो गई है। यानी सीएम केजरीवाल के मंत्री Atishi Marlena ने यह उद्घाटन किया, ऐसा इन लोगों को लिखना पड़ता है, क्योंकि केवल मंत्री का नाम किसी भी जगह पर, चाहे कोई पोस्टर हो या कोई एडवर्टीजमेंट हो या कोई सोशल मीडिया पोस्ट ही हो, ये नहीं लिख सकते। चाहे कैलाश गहलोत ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर भले ही हो, दिल्ली के सारे बसेस पर एक तरफ ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के फोटो होगी तो दूसरे तरफ अरविंद केजरीवाल का फोटो होगा। लेकिन जो दो मंत्री नियुक्त किया है केजरीवाल ने, वो दोनों के दोनों केजरीवाल को खुश करने में सीमा ऐसे पार कर गए कि दोनों के नपने का समय आ गया है। saurabh bharadwaj इन दिनों बौखलाए हुए हैं, परेशान चल रहे हैं एक घोटाले को लेकर, और ये घोटाला है दवा के खरीद बिक्री में। जिस तरीके से दवाओं की खरीदारी की गई और दिल्ली के अस्पतालों में उसकी सप्लाई की गई, उसमें बड़ा घोटाला सामने आया है। एलजी ने इसके लिए सीबीआई जांच के आदेश दे दिए और जब सीबीआई जांच के आदेश दिए तो उसके बाद saurabh bharadwaj की नींद खुली। अब उनके पास दो ही विकल्प था, या तो वो इसे स्वीकार कर लें कि गड़बड़ी हुई है और हमसे गलतियां हुई हैं, या तो आरोप लगाएं एलजी के ऊपर, अधिकारियों के ऊपर। और अरविंद केजरीवाल के टीम का कोई भी व्यक्ति अपने ऊपर आरोप या अपने ऊपर गलती की स्वीकृति नहीं कर सकता। इसलिए saurabh bharadwaj ने दूसरा विकल्प चुना और अचानक से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए पहुंच गए और उन्होंने कहा, ये गलती स्वीकार करने का तरीका देखिए कि उन्होंने कहा कि हम ये जानते थे कि दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में जो दवाओं की सप्लाई हो रही है उसमें गड़बड़ियां हैं, नकली दवाएं दी जा रही है, उसका स्टैंडर्ड सही नहीं है और इसलिए हमने कंप्लेन किया था अपने अधिकारियों को। और अगर saurabh bharadwaj हेल्थ मिनिस्टर हैं, अपने अधिकारियों से कंप्लेन करते हैं, तो क्या अधिकारी इस पर कोई कार्रवाई नहीं करेगा? ये ऐसी स्थिति हो गई है। लेकिन saurabh bharadwaj ने ऐसा कुछ किया नहीं, न तो एक भी सैंपल किसी अस्पताल से saurabh bharadwaj के कहने पर मंगवाया गया या कोई भी ऐसे दस्तावेज नहीं है जिसमें यह पता चले कि saurabh bharadwaj हेल्थ मिनिस्टर बनने के बाद ये जो आज बार-बार ये कह रहे हैं कि यहां जो सप्लाई हो रही है दवाएं, उसका स्टैंडर्ड कम है, इसमें नकली दवाएं हैं, कम पैसे के बदले ज्यादा पैसे की दवाएं दी जाती है। ये जो करोड़ों का घोटाला है उसके बारे में हमने लिखित तौर पर हेल्थ सेक्रेटरी को दिया था कि इसकी जांच की जाए। इन्होंने कभी इस बात के लिए नहीं कहा। हालांकि एलजी और हेल्थ सेक्रेटरी ने पहले से ही इसके ऊपर ध्यान दिया था, एसीबी से इसकी जांच कराने के लिए कहा गया था और साथ ही विजिलेंस डिपार्टमेंट भी इसकी जांच कर रही थी। अड़तीस जगहों से सैंपल लिए गए थे, अलग-अलग हॉस्पिटल से सैंपल लिए गए दवाओं के, और उसके बाद पता चला कि जिस क्वालिटी की सप्लाई की जरूरत है वो तो है ही नहीं। सिर्फ सामान्य दवाएं जो है पेन किलर जैसी, उन दवाओं के लिए तो माना जा सकता है कि कुछ कंपनियां अच्छी है जिसमें कोई ज्यादा परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है, लेकिन जितने विशेष दवाएं, महत्वपूर्ण दवाएं हैं जिसकी कीमत ज्यादा है, वो सारे के सारे जेनरिक दवाएं हैं और उनका सैंपल से पता चला कि बिलो द स्टैंडर्ड है। अब saurabh bharadwaj तो फंस गए क्योंकि एलजी ने सीधे विजिलेंस डिपार्टमेंट के रिपोर्ट के आधार पर ही सीबीआई जांच के आदेश दिए। अब saurabh bharadwaj के पास कोई दूसरा उपाय नहीं था। यही वजह है कि saurabh bharadwaj ने अब एलजी के ऊपर आरोप लगाना शुरू कर दिया कि इन लोगों ने, यानी कि एलजी हाउस और साथ ही जो सेक्रेटरी और दूसरे अधिकारी हैं, ये लोग हमारी बात नहीं सुन रहे हैं और हम तो पहले से कह रहे थे कि ये घोटाला हो रहा है, इसमें परेशानियां हैं, सप्लाई चेन में गड़बड़ियां हैं, सीपीए गलत कर रहा है और इसीलिए इसकी जांच कराने का आदेश तो हम पहले ही देने वाले थे, इससे पहले ही एलजी ने जांच के आदेश दे दिए। अब saurabh bharadwaj की स्थिति ऐसी हो गई है कि वो स्वीकार करें या न करें, लेकिन सीबीआई जांच होगी तो केवल saurabh bharadwaj नहीं फंसेंगे, बल्कि जिनके उत्तराधिकारी बनकर ये मंत्री बने हैं, यानी पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन भी फंसेंगे, जो पहले ही दूसरा हवाला कारोबार में फंसे हुए हैं, जमीन घोटाले में फंसे हुए हैं और पीडब्ल्यूडी मंत्री रहते हुए भी कई उनके प्रोजेक्ट की जांच चल रही है, जिसमें अरविंद केजरीवाल के साढ़ू का एक कंपनी भी है, उस कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट को लेकर भी जांच एसीबी भी कर रही है। लेकिन इस बीच Atishi Marlena भी उसी तरीके से परेशान है, फड़फड़ा रही है, क्योंकि उनके पास जो नए डिपार्टमेंट्स दिए गए हैं उसमें भी कई घोटाले सामने आए हैं। जल मंत्री के तौर पर उनको जो अभी सामना करना पड़ सकता है ये है जल बोर्ड के घोटाले से। उसके बाद बुराड़ी में जो सफाई चल रहा था सर्वेयर का, उसके घोटाले में और कई पानी से संबंधित समस्याएं जो है यहां पर जिसमें टेंडर दिए गए हैं उनकी भी जांच हो रही है। और saurabh bharadwaj, Atishi Marlena इन दिनों अरविंद केजरीवाल के कृपा पात्र इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि इनकी भी जांच कभी भी हो सकती है और ये चाहते हैं कि अगर जांच हो भी, इनको जेल में डाला भी जाए, गिरफ्तार भी किया जाए, तो अरविंद केजरीवाल उसी तरीके से हमारे ऊपर कृपा दृष्टि बनाए रखें जैसे कि सत्येंद्र जैन जेल के अंदर तक मंत्री बने रहे। जब तक मनीष सिसोदिया जेल के अंदर नहीं गया, जब तक मजबूरी नहीं हो गई कि सात मंत्री हैं जिसमें से एक मंत्री खुद अरविंद केजरीवाल हैं, यानी कि बचे हुए छह मंत्री हैं जिसके पास एक एक मंत्री के पास 18-18 पोर्टफोलियो है और उसमें सबसे ज्यादा पोर्टफोलियो वाला सिसोदिया जेल के अंदर है। अगर इसे रिप्लेस नहीं करते हैं तो फिर दिल्ली की व्यवस्था चरमरा जाएगी। तभी सिसोदिया के साथ सत्येंद्र जैन का इस्तीफा स्वीकार किया गया। अब इन लोगों को लग रहा है गिरफ्तारी तो तय है और इससे पहले केजरीवाल को एक कन्विंस करें कि आपके सपोर्ट में हम लोग हमेशा काम करते हैं, इसलिए अगर कुछ समय के लिए जेल जाए तो भी हमें मंत्री बनाए रखिए, किसी और के एंट्री मत होने दीजिए। क्योंकि केजरीवाल ने पहले ऐसा किया, आरोप लगा और हंगामा हुआ तो केजरीवाल ने मंत्रियों को हटाया, उसके जगह दूसरे मंत्री लाए। ये पहली बार सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया जो दोनों बहुत ही नजदीकी मंत्री थे इनके, उनको छोड़ दो तो उससे पहले जो तोमर साहब थे, फर्जी डिग्री के मामले में फंसे कानून मंत्री, और कानून मंत्री पर फर्जी डिग्री का मामला चला, हटाना ही पड़ा। उसके बाद संदीप सिंह जो कि महिला एवं बाल विकास मंत्री, महिलाओं के उत्थान की जिम्मेदारी, और उत्थान कैसे कर रहे थे, नशीली दवा देकर एक महिला के साथ रेप किया, सीडी कांड सामने आया, हटाना ही पड़ा। यही नहीं, खाद्य आपूर्ति मंत्री असीम अहमद, ये जो खाद्य आपूर्ति मंत्री के साथ जो दूसरे टूरिज्म और बिल्डिंग डिपार्टमेंट था, एक बिल्डर से 6 लाख रुपया घूस लेते पकड़े गए केजरीवाल को उसे हटाना ही पड़ा। यहां तक कि सोमनाथ भारती को कानून मंत्री बनाया गया और कानून मंत्री ये जो तोमर के बदले, जितेंद्र तोमर के बदले बनाए गए थे, जब उन्हें कानून मंत्रालय मिली तो उसके बाद आरोप क्या लगा? अपनी पत्नी को टॉर्चर करने का आरोप ऐसा लगा कि सोमनाथ भारती को हटाने को मजबूर होना पड़ा अरविंद केजरीवाल को, क्योंकि सोमनाथ भारती अपनी पत्नी के साथ तो बदतमीजी कर ही रहे थे, उसे टॉर्चर तो कर ही रहे थे, लेकिन एक मार्केट में जाते हैं और वहां कुछ महिलाओं के साथ भी बदसलूकी करते हैं, उनके ऊपर गंभीर आरोप है। लेकिन ये काम पुलिस का है कि उसे महिला कांस्टेबल जाकर गिरफ्तार करे। सोमनाथ भारती और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता कुछ महिलाओं को धर पकड़ नहीं कर सकते, ये आरोप गंभीर था। सोमनाथ भारती को भी हटाना पड़ा। मतलब 9 साल की सरकार, 6 से ज्यादा मंत्री हटा दिए गए हैं। करप्शन के आरोप आज के मंत्रियों पर देखिए, आतिशी और saurabh bharadwaj तो अभी-अभी मंत्री बने हैं, दोनों के ऊपर गंभीर आरोप भ्रष्टाचार के हैं। लेकिन जो बचे हुए मंत्री हैं, अरविंद केजरीवाल के सबसे करीबी और उम्रदराज, यानी कि उनके उम्र के आसपास के जो व्यक्ति हैं गोपाल राय, जो इनसे इंडिया अगेंस्ट करप्शन के समय से जुड़े हुए थे और अभी सबसे नजदीकी माने जाते हैं, वो गोपाल राय के ऊपर भी कम आरोप नहीं है। अरविंद केजरीवाल ने जो शीश महल बनाया, फॉरेस्ट क्लियरेंस तो गोपाल राय ने ही दी, जिसकी भी जांच हो रही है। लेकिन कैलाश गहलोत देखने में सिंपल, चिकने चुपड़े ऐसे दिखते हैं, डिसेंट पर्सनालिटी, लेकिन उनके खिलाफ एक नहीं बस की खरीद का आरोप है, उसकी जांच हो रही है। बुराड़ी में जो ड्राइविंग लाइसेंस घोटाला है उसकी जांच हो रही है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को ब्रोकर बना दिया है ड्राइविंग लाइसेंस लेने में। ऑटो परमिट के लिए एक बड़ा घोटाला सामने आया, उसका भी आरोप है। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के ऊपर एक नहीं चार चार भ्रष्टाचार के आरोप है। हालांकि इन बातों की चर्चा कम होती है और उनके अलावा जो और मंत्री हैं उनकी स्थिति तो दोनों को देख ही चुके हैं। मतलब अभी केजरीवाल खुद भी शराब घोटाले में फंसा हुआ है, saurabh bharadwaj Atishi Marlena फंसी हुई है, कैलाश गहलोत फंसे हुए हैं, गोपाल राय फंसे हुए हैं। सात मंत्री और सातों के सातों के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप। ऐसे में केजरीवाल के अंदर थोड़ा भी शर्म है तो उसे पूरे कैबिनेट को बर्खास्त कर देना चाहिए, नहीं तो ये सारा का सारा पूरा का पूरा कैबिनेट केजरीवाल का तिहाड़ के अंदर होगा और फिर ये ड्रामा करेगा कि हमें राजनीतिक बदले की भावना से ग्रसित होकर हमारे खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। लेकिन यह आरोप प्रत्यारोप चलता रहेगा। केजरीवाल की बर्बादी तय है, सीएम की गिरफ्तारी भी होगी, दो नए मंत्री भी नपेंगे और जो बचे हुए दो तीन मंत्री हैं उनके खिलाफ भी जो जांच हो रहे हैं उसमें जल्दी ही कार्रवाई होने वाली है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।